Dear Students, हमने मुख्लिफ मेट्रिक्स देखी से पहले के मड्यूल्स में इसका मकसद यह था कि हम ये अंदाजाल गएं कि कितनी तरह से हम different respects हैं service, जो cloud services हैं namely infrastructure as a service, platform as a service and software as a service उनके different expects को हम किस तरह से मेजर कर सकते हैं यानि इसे आपको ये knowledge provide करना मकसूद था कि हम इन जो client है, यानि consumer है और जो provider है, दोनों ही ये बात जान लें के जो different तरह से, जो matrices metrics हैं, जो हमने discuss की हैं यूज हो सकती है, record keeping के लिए भी, और different measurements के लिए भी, अब इनका इस्तमाल क्या है इनका इस्तमाल ये है, कि जब हम for example, service level agreement को देखें, consumer की site से देखें तो consumer के जहन में होना चाहिए है, कि वो क्या-क्या demand कर सकता है उसको अगर ये metrics अगर असानी से याद रहें, या आप जैसे अगर आप use करते हैं, बाद में possible है, आईए हम different जो metrics हमने पढ़ी है, उनको हम SLA guidelines के under जो हम देखते हैं, कि अगर SLA को deal करना पड़े, खास और से consumer को उसको क्या-क्या best practices जो है जहन में रखनी चाहिए है सबसे पहले है mapping of test cases to the SLA ये क्या है a consumer should highlight some test cases, यानि consumer जो है उसको कुछ सोचना चाहिए है, कुछ analysis करना चाहिए है, कि क्या मवाक्य आ सकते हैं, कि जिससे कोई disturbance आ सकती है service में, या कोई disturbance आ सकती है, किसी भी तरह की, जो भी software या service deploy होई है, उसके proper या positive जो है, काम करने के दरान में, और उसके जैसे, for example, disaster हो सकते हैं, performance से related कोई test case बनाया जा सकता है यानि एक दम जो है, बहुत ज्यादा demand बढ़ जाए, एक दम workload बढ़ जाए, या fluctuations आए जो है, इसमें workload में up-down अगर जाता है, तो उसके हवाले से evaluate क्या करना है, कि SLA को जहने इसके हवाले से evaluate उनको करने की ज़रुए थी, the SLA should be aligned with the consumer's requirements of the outcome of these test cases, test case सोचे, उसके बाद यह सोचे कि अगर ऐसी situation हो, तो क्या होना चाहिए है अगर ऐसी situation हो, तो क्या होना चाहिए है cloud, जो provider है, उसकी तरफ से हमें क्या guarantee मिलनी चाहिए है, इस situation में कौन सी matrix जो है इसको deal कर सकती है, किस तरह से हम verify कर सकते हैं, कि cloud provider ने हमें यह जो guarantee दी थी, वो पूरी हुई है, so, जब consumer जो है, SLA sign कर रहा है, या उसको पढ़ रहा है, तो उसको यह जेन में रहना चाहिए कि कुछ ना कुछ test cases जेन में लाके उनको apply करके देखें कि कि क्या SLA में यह सब जो guarantees हैं, जो उसको ने assure की है provider ने के नहीं की, अगर नहीं की तो जाहर है कि उसको फिर add करवाना चाहिए आगे चलें, understanding the scope of SLA यानि service level agreement जो है, वो क्या कुछ cover कर रहा है a clear understanding of the scope of SLA should be made, यह बहुत जरूरी है, कि scope है SLA का, वो अच्छी तरह से जेन शीन किया जाए या उसको analyze किया जाए, it is possible that a software solution may be partially covered by an SLA for example, the database may be left uncovered, यानि SLA जाहिए अगर कि वह आपने service जो है, उसको use करना है आपने और जो provider है उसकी तरफ से जो service level agreement आपको दिया गया है, उस में से उस software या उस service का एक module उनों ने cover नहीं किया, for example database नहीं cover की, अब database नहीं cover की तो अगर data से related to a disaster हो गया है, तो भी SLA cover नहीं करेगा, या उससे जो provider है, उसको disaster से recovery करने के लिए mechanism उसने नहीं रखा होगा तो client को consumer को यह सोचना चाहिए है कि जो SLA है, उसका scope क्या है क्या service यूज़ करना जा रहा है, वो क्या software यूज़ करने जा रहा है, cloud के उपर और उसमें, उसको किस तरह से जो है, नुक्सान हो सकता है, या क्या कुछ components जो हैं, उसने cover की हुए है cloud provider नहीं, इसके जो SLA के अंदर जो भी उनने modules cover किया है या जो feature cover किया है, obviously उसके back end पे उनको फिर कोई failover system या disaster recovery system जह होई implement किया होगा उन लोग ने, जो provider हैं, अगर नहीं mention है scope के अंदर जो चीज तो फिर उसके से related, जो disaster recovery है वो भी cover नहीं की होगी so, यह जो चीज है, यह भी जैन में नशीन रखनी चाहिए फिर documenting the guarantees it is important to document all the guarantees at proper granularity यानि, यह बहुत ज़रूरी है कि सोच लिया analyze कर लिया SLA को document करना भी ज़रूरी है, लिखना ज़रूरी है उसको include करना ज़रूरी है, granularity मतलब कितनी गहराई तक जो है कितनी बारिकी तक जो है, उसको आप लेके जाना चाहरे है, per module cover करना चाहरे है, उसको या overall system को आप just cover करना चाहरे है यह consumer की preference पे depend करेगा, any particular guarantee requirements should also be properly and clearly mentioned in SLA जो हमने पहले जो slides में हमने देखा था कि client को यह अंदाजा हो सकता है consumer को कि कुछ चीज़ें cover नहीं किये हैं SLA में so, जब उसने note down कर ली हैं वह चीज़ें, तो उसको फिर document करना भी बहुत जरूरी है, ताके service level agreement जाए, उसके बाद sign हो सके defining penalties बहुत जरूरी है the penalties and reimbursement should be clearly defined and documented in SLA penalties कब होंगी, जब जो उसने वादे किये हैं, प्रोवाइडर ने guarantees दी हैं, वो violate होंगी वो violate होने का कैसे पतल लेगा, कि यह जो different metrics हमने पढ़ी हैं पहले, वो measure की जा रही हैं, उनकी measurement से अंदाजा हो सकता है, उनके record से अंदाजा हो सकता है, कि हाँ, यहाँ पर verify किया सकता है, कि इस time पर जहना यह violation होई है, जो वादा किया गया था, वो पूरा नहीं हुआ, उसका सुबूत यह measurements हैं, तो उससे जो provider उसे penalty demand की जा सकती है, अब वो जो penalty हैं, कितनी होंगी reimbursement की सूरत में है, या जो भी alternative है, जो cloud provider ने दिया हुआ है penalty को pay करने के लिए, वो क्या है, उसको document किया गया है, या सिर्फ वो जबानी किलामी है, या वो vague है, उसको properly define करने के जरूरत है, फिर SLA monitoring from independent party, ये भी consider करना चाहिए consumer को, कि cloud provider के monitoring पर rely करने के वज़ाए, जो SLA monitoring है, वो third party से करवा लिया जाए, एक independent party से करवा लिया जाए, ताके शक की कोई गुंजाइश ना रहे, और फिर सबसे आखर में, SLA monitoring data archives, यानि अगर एक consumer continue करता है, अपना account या जो usage है, cloud provider के साथ, उसका जो साथ साथ में data, different metrics जहां उसकी measure की जा रही है, SLA जो ser related monitoring की जा रही है, उसका record जो provider है, वो अपने पास रखता है, ताके verify, verification के लिए, जो violation की verification के लिए, या performance की verification के लिए, या यूज किया जा सके, लेकिन अगर consumer, उस cloud provider को छोड़ देता है, और किसी और cloud provider पर shift होयाता है, तो यह जो उसका data था, जो provider के पास पड़ा हुआ है, इसको भी, जो है जाया कर देना चाहिए, जो delete होना चाहिए, data की जो, जो consumer की privacy है, वो disturbed नहीं होनी चाहिए है, this should be disclosed at an, as an assurance by provider in SLA, और यह provider जो है, वो, लिक, यानि SLA में return, जो document sign हो रहे है, उसके लिक के वो देगा कि अगर client move करता है या client discontinue करता है तो, जो जितना भी record है client से related, जो भी data है monitoring से related है, for example, सब कुछ जो है, वो delete कर दिया जाएगा इस तरह से हमने different जो guidelines जो है, वो देखी है after studying different metrics जिससे कि हमें अब अंदाजा हो गया है कि अगर अब हम cloud की जो कोई भी service यूज करने जाएंगे, तो हम क्या कुछ measurement expect कर सकते हैं और हमें SLA को किस तरह से finalize करना चाहिए है